हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Uttarakhand Achievers में आपका स्वागत है। जो आज हम वीडियो लेके आए हैं वाली, ये है इस समय हिंदी के कट ऑफ से रिलेटेड है कि हिंदी की कट ऑफ कितनी जा सकती है। आयोग ने आंसर की जारी कर दी है, आप सभी को पता है, आपने अपने आंसर्स लगा दिए होंगे। आप सभी को गुड लक। कुछ आंसर्स गलत भी हैं, उनका हो सकता है बोनस मार्क्स मिले या फिर आयोग नई आंसर की जारी करे। चलिए देखते हैं कि हिंदी की कट ऑफ कितनी जाएगी। हिंदी कट ऑफ के लिए भी कुछ टर्म्स हैं कि इन टर्म्स से डिपेंड करेगी कि टोटल पोस्ट कितनी है, टोटल कैंडिडेट कितने हैं, एक पोस्ट पे कितने कैंडिडेट बैठे हैं और कितने नेगेटिव अटैम्प्ट करके आए हो, पेपर का पैटर्न कैसा था। ठीक है, इन सब के एनालिसिस के बाद ही पता चल पाएगा कितनी कट ऑफ है। तो आप देख सकते हो कि जैसे हिंदी के लिए एक सौ पिचासी, एक सौ पिचासी पोस्टें थी, जिसमें से लगभग बयानबे और पचानबे आप ऐसे में कर सकते हो। ठीक है, बयानबे से पचानवे क्या है, दोनों मंडल में आवंटित की गई हैं। अब देख लेते हैं जो टोटल कैंडिडेट थे हिंदी विषय के, वो थे सात हज़ार आठ सौ चौंसठ और कुल कैंडिडेट है इक्यावन हज़ार एक सौ साठ। ठीक है, तो आप सात हज़ार आठ सौ चौंसठ यानी कि आप आठ हज़ार ही समझ लीजिए, आठ हज़ार बच्चे हैं जिन्होंने हिंदी का एलटी का पेपर दिया है। ठीक है, अब एक पोस्ट पे कितना बैठ रहा है, एक पोस्ट पे बैठ रहे हैं आपके बयालीस कैंडिडेट। ठीक है, एक पोस्ट पे आपके बयालीस कैंडिडेट बैठ रहे हैं, इसका ध्यान रखिएगा। बयालीस मतलब एक कैंडिडेट सेलेक्ट होगा और इकतालीस कैंडिडेट बाहर हो जाएंगे। जो बाहर हो रहे हैं वो अगले एग्जाम की तैयारी कीजिएगा, होप मत खोइएगा। चलिए बात कर लेते हैं आप नेगेटिव मार्क्स की। ठीक है, तो एक एक प्रश्न गलत होगा तो आपका एक दशमलव दो मार्क्स चले जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। इसमें कन्फ्यूजन हो रहा है आप लोगों को शायद ये कैसे जाएंगे। अगर आपने सौ क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं और सौ में से आपका एक गलत होता है तो आपके कितने मार्क्स आएंगे, 98.5, अट्ठानवे दशमलव पाँच। ठीक है, कितने जा रहे हैं, अट्ठानवे दशमलव सात पाँच, क्योंकि आपका एक नंबर चला जाएगा, एक दशमलव दो पाँच नंबर जा रहे हैं। ठीक है, एक दशमलव दो पाँच नंबर जा रहे हैं। आप इसका हिसाब लगा लीजिएगा, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि आपका वो प्रश्न भी तो काउंट होगा जो आपने गलत कर दिया है। आपने कुल मिला के हंड्रेड किए हैं, लेकिन अगर आपका एक गलत है तो एक भी तो माइनस में जाएगा। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन पेपर कैसा था। जो प्रश्न पत्र था वो दो चीज़ों से मिलकर बना हुआ था, हिंदी और बाल मनोविज्ञान। आपके हिंदी जो थी सत्तर मार्क्स की थी और बाल मनोविज्ञान तीस नंबर का था, ये सत्तर मार्क्स की थी। ठीक है, हिंदी में कुछ प्रश्न संस्कृत के भी थे। ठीक है, कुछ प्रश्न में संस्कृत के भी डाले हुए थे। अब आप कह सकते हो हिंदी में ही है, पर फिर भी लगा तो बोल दिया कि कुछ प्रश्न संस्कृत के भी थे। चलिए देखते हैं अब पेपर था कैसा। देखिए देखिए पेपर एवरेज से थोड़ा ऊपर ही था, हल्का कठिन ही समझ लीजिए। ठीक है, इसमें कुछ प्रश्न सरल थे, कुछ कठिन थे। देखिए जैसे ये वाले प्रश्न हैं कि जिस नाटक में एक ही अंक उसे एकांकी कहते हैं, घीसू किस कहानी का था, खड़ी बोली का पहला महाकाव्य किसे कहते हैं, ये सब क्या है आपको याद थे तो आपने कर दिए। अगला है जैसे अपादान में कितने कारक होते हैं। ठीक है, किस किसी व्यक्ति द्वारा किसी अन्य व्यक्ति के को याद करना क्या कहलाता है, ये सब क्या है सामान्य और एवरेज में ही आएगा। जैसे गंगापुत्र दानम के रचयिता कौन है, ठीक है, कौन सी आरोग्यवाह कहलाते हैं, जो कौन से शब्द हैं, वर्ण हैं जो आरोग्यवाह कहलाते हैं, ठीक है। और जहाँ पे भी देखिए दिक्कत कहाँ पे आती है, दिक्कत वहाँ पे आती है जहाँ पे आपको पूछा जाता है कि ये स्टेटमेंट किसका है, ये काव्य किसका है, वो तभी होता है अगर आपने उसे पढ़ा हुआ होगा तो, ठीक है। अगला देख लीजिए आप कि जैसे कल्लोलनी, ये तो सरल था, कल्लोलनी किसे कहते हैं, नदी के लिए है, ठीक है। आगे देखते हैं तो आपको जो पेपर का पैटर्न था वो कुछ इसी प्रकार का था, ठीक है, इजी, हार्ड, एवरेज, डिफ़िकल्ट और वेरी डिफ़िकल्ट, इन चार कैटेगरीज में, इन पांच कैटेगरीज में पेपर को बांटा हुआ था। चलिए अब देखते हैं कितनी जा सकती है कट ऑफ। ये है आपकी जर्नल मेल की इकसठ दशमलव पाँच, फीमेल की अट्ठावन जा सकती है, ओबीसी की छप्पन जा सकती है और एससी एसटी की फोर्टी नाइन जा सकती है। अभी भी ये ध्यान रखिएगा, आयोग के कुछ प्रश्न गलत हैं, ये कहा जा रहा है उत्तरमाला में जो आंसर शीट आंसर की भेजी है उसमें कुछ प्रश्न गलत हैं, तो आयोग अपडेट कर सकता है या फिर आपको बोनस अंक दे सकता है, तो आपको कुछ फ़ायदा हो सकता है एक दो अंक का। तब तक के लिए थैंक यू. अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट कीजिएगा, अपने मार्क्स कैटेगरी के साथ कमेंट।